ICC One Day World Cup 2023 का आगास 5 अक्टूबर को होगा, जबकि फाइनल मुकाबला 19 नवंबर को खेला जाएगा टूर्नामेंट में भारत समेट कुल 10 टीमें हिस्सा लेंगी. इन सभी टीमों में 6 खिलाडी ऐसे भी उतरने वाले हैं, जो IPL में किसी ना किसी टीम की कप्तानी संभाल रहे हैं. इस कप में कुल 10 टीमें हिस्सा लेंगी, जिसमें से भारत, आस्ट्रेलिया, इंगलैंड और साउथ अफरीका ने अपना स्क्वाड घोशित कर दिया है. इससे यह क्लियर हो गया है कि इस बार वर्ल्ड कप में भी इंडियन प्रेमियर लीग का बोलबाला रहेगा. वर्ल्ड कप में IPL के कुलचे कप्तान उतरने वाले हैं. इन में से एक ही बतौर कप्तान खेलते दिखाई देंगे. यह रोहित शर्मा है जो भारतिय टीम के कप्तान है. जबकि IPL में रोहित शर्मा मुंबई इंडियन्स टीम की कमान संभालते हैं. उन्होंने अपनी कप्तानी में मुंबई को पांच बार खिताब जिताया है. IPL में महेंदर सिन्ह धोनी ने भी अपनी कप्तानी में चैन्नेई सुपर किंस को पांच बार खिताब जिताया है रोहित शर्मा के अलावा भारतियों में हार्दिक पंडिया, श्रेयस अयर और केल राहुल भी वर्ड कप टीम में शामिल है यह तीनों भी IPL में कप्तानी करते हैं हार्दिक ने अपनी कप्तानी में गुजरात टाइटन्स को एक बार खिताब जिताया है जबकि श्रेयस अयर कोलकाता नाइट राइडर्स की कमान संभालते हैं हालांकि पिछले 2023 सीजन में चोट के कारण श्रेयस नहीं खेले थे उनकी जगह निती श्राणा ने कमान संभाली थी जबकि केल राहुल IPL में लखनव सुपर जायंट्स की कप्तानी कर रहे हैं इनके अलावा इस वर्ल्ड कप में साउथ अफ्रीका के एडेन मारकरम और आस्ट्रेलिया के डेविड वार्नर भी खेलते नजर आएंगे IPL में मारकरम संराइजर्स हैदराबाद की कमान संभाल रहे हैं उन्हें पिछले 2023 सीजन में नया कप्तान बनाया था जबकि डेविड वार्नर ने पिछले सीजन में रेग्यूलर कप्तान रुशब पंत की गैर मौजूदगी में दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी संभाली थी वार्नर ने इससे पहले अपनी ही कप्तानी में हैदराबाद तीन को भी 2016 में खिताब जिताया था इस तरह कुल्चे कप्तानों में से सिर्फ रोहित, पंड्या और वार्नर ही हैं जिन्होंने अपनी कप्तानी में टीन को IPL खिताब जिताया है